Hello friends, Asha Chandra mummy's delicious dishes में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं मेथी मिलाई मटर। आज हम आपको सिखाएँगे कि हम घर पे मेथी मिलाई मटर कैसे बनाते हैं। तो हमने ले लिया दो से तीन टेबलस्पून देसी घी लिया है ये। आप चाहे ऑयल ले सकते हैं, रिफाइंड ऑयल। सरसों के तेल में मत बनाना। इसे गर्म होने देंगे। तेज कर दी हमने गैस। हमारा घी गर्म हो चुका है। हम डालेंगे इसमें आधी चम्मच है जीरा, दो तेज पत्ते हैं, दो दालचीनी के टुकड़े हैं। गैस को हम कर देंगे लो। और चार लिए हमने हरी इलायची। और हमने ये लिया है तीन बड़ी प्याज है ये, और हमने इसको बारीक काट लिया है। अब गैस को कर देंगे तेज और इसको लगातार चलाते रहेंगे। इसको हमें लाइट गोल्डन कलर करना है। और मैं ये बहुत सिंपल तरीके से बनाना सिखा रही हूँ, इसे कोई भी अपने घर में बना के खा सकता है। गैस को करेंगे हम मीडियम, और मीडियम गैस पे ही हम इसे गोल्डन कलर करेंगे। फ्रेंड्स, हमारे गोल्डन कलर हो गया है प्याज पे।
अब इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट एक टेबल स्पून। अब इसको चला देंगे। चार से पाँच हरी मिर्च डालेंगे इसमें बारीक कटी हुई और इसको भी कुछ सेकंड के लिए तल लेंगे।
पानी हमने उबालने के लिए रख दिया है, क्योंकि हम जब भी इसमें पानी डालेंगे गर्म डालेंगे पानी। फ्रेंड्स, अब हम इसमें मसाले डालेंगे। हमने एक चम्मच ली है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच ली है हमने रेड चिली पाउडर और एक चौथाई चम्मच है हींग और वन टीस्पून है इसमें भुना हुआ जीरा। दो चम्मच हमने लिया है धनिया पाउडर और हाफ टी स्पून लिया हमने हल्दी पाउडर। अब हम इसमें डाल देंगे। गैस को रखेंगे हम लो।
मसालों को हम अच्छी तरह से एक मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे कि हमारे मसाले कच्चे नहीं रहेंगे। फ्रेंड्स, अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा गर्म पानी और इसको लो गैस पर दो मिनट के लिए मसाले को भून लेंगे। फ्रेंड्स, हम थोड़ा सा पानी और डालेंगे इसमें। फ्रेंड्स, हमारे मसाले में आ गया उबाला। अब गैस को कर देंगे हम लो और इसको जब तक हम पकाएँगे जब तक ऑयल सेपरेट ना हो जाए।
फ्रेंड्स देखिए, ऑयल अलग हो गया मसाले से।
हमारा मसाला पक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे, ये मैंने तीन बड़े टमाटर लिए थे और इसकी प्यूरी बना ली। अब इसमें डाल देंगे, इसको मिला देंगे, तेज़ कर देंगे गैस। नमक हमने डाल दिया है एक चम्मच। अब इसको मिला देंगे। उबाला आ चुका हमारे टमाटरों में। अब इसे गैस को हम कर देंगे लो और इसे 10 से 15 मिनट के लिए हम इसे पकने देंगे, जिससे कि हमारे टमाटर अच्छी तरह से गल जाएँ। फ्रेंड्स, हमारे देखिए ऑयल अलग हो गया मसाले में से। इसे ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट का टाइम लग गया। और अब हम इसमें डाल देंगे डेढ़ कप ताज़ी मटर है गर्म पानी डालेंगे, क्योंकि इसमें हमें बार बार पानी डालने की ज़रूरत पड़ेगी, तो हम ठंडा नहीं डालेंगे, गर्म ही डालेंगे। तेज कर देंगे गैस को। उबाल आते ही हम इसको गैस को कर देंगे हम लो। फ्रेंड्स, हमारे मटर को हो गए तीन से चार मिनट। अब हम इसमें डालेंगे दो कप है ये हरी मेथी। अब इसको चला देंगे। हरी मेथी जो आप डालोगे उसकी डंडियाँ मत डालना, उसके जो आगे के हरे हरे पत्ते होते हैं, मैंने वैसे ही काट के साफ करके और धो के डाला है। अगर हम डंडियाँ डालेंगे तो उसका थोड़ा सा कड़वाहटपन आ जाता है। थोड़ा सा पानी डाल देंगे। हम लगातार ज़्यादा पानी भी नहीं डाल सकते, क्योंकि इसमें थोड़ा थोड़ा ही करके पानी डाला जाता है। उबाल आ चुका है, हम इसको ढक देंगे, लो कर देंगे गैस और इसको 10 से 12 मिनट के लिए पकने देंगे। बीच बीच में से चलाते रहेंगे। फ्रेंड्स, 10 से 12 मिनट हो गए। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला, कसूरी मेथी डेढ़ चम्मच, एक बड़ा नींबू का रस। इसको चला देंगे। एक से डेढ़ मुट्ठी डाल देंगे हम इसमें हरा धनिया। इसको चला देंगे। आप इस स्टेज पर ये कंसिस्टेंसी चेक कर लीजिए। अगर आपको थोड़ा सा और लिक्विड सा चाहिए तो आप इसमें पानी डाल सकते हैं गर्म, नहीं तो ऐसे ही ठीक है। फ्रेंड्स, अब हम डाल देंगे इसमें ये जिंजर जूलियन है, ये काट रखे हैं, ये इसमें डाल देंगे। हम इसमें पानी अब और नहीं डालेंगे। फ्रेंड्स, हमारी ये मेथी मिलाई मटर बनकर तैयार हो गई है। गैस को कर देंगे बंद। अब हम इसमें डालेंगे ये आठ काजू का पेस्ट है, इसमें डाल देंगे।
और चार टेबल स्पून है ये फ्रेश क्रीम है ये। ये मैंने बाज़ार के लिए। अगर आपके पास घर की मिलाई है तो आप उसे डाल सकते हैं। अगर आप काजू का पेस्ट नहीं डालना चाहते तो आप एक चौथाई कप और डाल सकते हैं इसमें फ्रेश क्रीम। हमने आठ काजू ले लिए थे और इसको दो मिनट के लिए उबाल लिया लो फ्लेम पर और ठंडा होने के बाद हमने इसे मिक्सी में पीस लिया। मैंने फ्रेश क्रीम भी डाली है और काजू का पेस्ट। अगर आपको दोनों में से एक ही चीज़ डालनी है तो आप एक चीज़ डाल सकते हैं। हम इसे क्रीम डालने के बाद इसे नहीं पकाएँगे क्योंकि क्रीम में से फिर घी निकल जाता है और फिर इसका टेक्सचर अच्छा नहीं लगेगा। चलिए तो फिर हमारी मेथी मिलाई मटर तैयार हो चुके हैं। अब हम आपको सर्व करके दिखाते हैं।
फ्रेंड्स, हमारी मेथी मिलाई मटर तैयार हो चुकी है। बहुत ही सिंपल तरीके से बनाई है मैंने, जिसे कि हर कोई बना सकता है, अपने घर में खा भी सकता है इसे बना के।
देखिए फ्रेंड्स, मेथी मिलाई मटर में इसकी कंसिस्टेंसी और क्रीमी सा टेक्सचर आया है और बहुत ही बढ़िया ही लग रही है ये रेसिपी।
मेरी बनाई हुई रेसिपी आप भी ट्राई करना और मुझे कमेंट में बताना कि आपकी रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक ज़रूर करें, जिससे मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच सके। फिर मिलूँगी डिलीशियस डिशेस रेसिपी के साथ। Thank you.